om नमः शिवाय। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम स्वर विज्ञान के कुछ प्रयोगों व लाभों पर चर्चा करेंगे। अनेक मित्रों ने कुछ प्रश्न भी किए हैं, तो मैं उन प्रश्नों का भी उत्तर देने का प्रयास करूंगा और ये भी बताऊंगा कि स्वर विज्ञान और ज्योतिष का क्या संबंध है, ज्योतिष विद्या और स्वर विद्या का आधार क्या है, और आप किस प्रकार से अपने कार्यस्थल पर, आप कहीं भी काम करते हैं, फैक्ट्री में, ऑफिस में, दुकान पे, कोई व्यापार करते हैं, बिजनेस करते हैं, तो किस प्रकार से स्वर साधना आपके लिए लाभकारी हो सकती है। तो अब कुछ लाभ जो दैनिक लाभ हैं स्वर साधना के, उन पर मैं चर्चा करता हूं ताकि आप अपने जीवन में अपनाकर इनका कुछ लाभ ले सकें और आपका विश्वास शास्त्र में हो। अपने काम की जगह पे, ऑफिस में, या कोई पैसे का लेन देन करते हैं आप, या कोई डॉक्यूमेंट, कोई कागजात लेते देते हैं, हमेशा उसी हाथ से लें और दें जो आपका स्वर जागृत हो। कौन से स्वर हैं हमारे शरीर में और उनके जागरण का परीक्षण कैसे किया जाए, मैंने पहले ये बताया आपको। आप पुराने स्वर विज्ञान के वीडियो देखकर सीख सकते हैं उसे। और यदि आपने कोई इम्पोर्टेंट डिसीजन लेना हो और दोनों स्वर जागृत हों तो ना लें, में रुक जाएं, बिल्कुल ना लें, हार उसमें निश्चित है आपकी। किसी और को आगे कर दें, थोड़ा इंतजार करें ऐसी स्थिति में। और जब आप किसी को पैसे दे रहे हैं, ऐसे पैसे दे रहे हैं जिसमें आपका मन खुश नहीं है, जैसे डॉक्टर को दवाई का पैसा देते हैं, या वकील की फीस दे रहे हैं, या किसी को बार बार रिश्वत देनी पड़ रही है किसी काम को करवाने के लिए, तो आप पैसे देते समय जो भी स्वर चल रहा है उसे पूरा बाहर निकाल दें।
और जैसे ही पैसे हाथ में पकड़ाएं उस व्यक्ति को, एक बार दोबारा पूरी शक्ति से, पूरी शक्ति लगा के श्वास को बाहर निकाल दें। आप विश्वास करें, वो अंतिम बार होगा जब आप उस व्यक्ति को पैसे देंगे। बीमारी से निजात मिल जाएगा, केस से निजात मिल जाएगी और उस संबंध में आपको दोबारा पैसा खर्च नहीं करना पड़ेगा। मंगलवार, शनिवार, रविवार दायां स्वर चल रहा हो, तिथि अनुसार भी सही हो, उस समय अपने दाएं हाथ से सेविंग के लिए जो आप धनराशि बचाना चाहते हैं, कुछ धनराशि कहीं जमा कर दो, श्वास अंदर भरे हुए, या घर के अंदर ही कहीं रख दो, जैसे कई लोग कहीं छुपा के रख देते हैं पैसे। दुनिया इधर से उधर हो जाए लेकिन वो आपकी सेविंग नहीं टूटेगी, यह सत्य है। केवल ध्यान इतना रखना कि उस दिन सूर्योदय में भी आपका दायां स्वर चला हो और वार अनुसार सही स्वर हो, दोनों एलिमेंट मिलने चाहिए वो, तो आप महसूस करेंगे कि आप जो भी धन बचा कर रखेंगे अपने जमा खाते में, वो कभी ख़त्म नहीं होगा। पैसे का लेन देन, गिफ्ट लेने देने, वस्त्र आभूषण का लेन देन अपनी खुशी से कर रहे हो तो उसी हाथ से करो जो स्वर चल रहा है। आपको सफलता मिलेगी, मन में शांति मिलेगी। शुक्ल पक्ष का शुक्रवार हो, बायां स्वर चल रहा हो और तिथि अनुसार सूर्योदय पर भी बायां स्वर चला हो, उस समय दिन कोई भी कार्य पैसे कमाई हेतु शुरू कर दो। कोई मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं है। जो भी काम करोगे उसमें सफलता निश्चित है आपकी। आपका कल्याण होगा ही होगा उसमें। भगवान शिव का आशीर्वाद बरसेगा ही बरसेगा। काम, कुबेर, अनंत वायु आदि का वास तिथि अनुसार हमारे अंगों में होता है। कालिदास का मेघदूतम या वात्स्यायन का कामसूत्र, सब में आधार सनातन वैदिक धर्म की तिथियों का लिया गया है। तिथि अनुसार कामदेव पुरुषों में मस्तिष्क से पैरों की ओर, महिलाओं में पैरों से मस्तिष्क की ओर, कुबेर देव पुरुषों से हाथों से, पुरुषों में हाथों से हृदय और महिलाओं में हाथों से मस्तिष्क की ओर बढ़ते हैं, उसका फायदा लें। जैसे नवमी के दिन कुबेर देव की कहानी में वास है, कोहनी में वास है। अनुसार कोई लड़ाई झगड़ा किसी कर, से करना अच्छी बात नहीं है, लेकिन अगर कभी करना ही पड़ जाए, लड़ाई किसी से करनी पड़ जाए, कोई आपको चारा बचे ही नहीं, अब क्या करें, लड़ना ही पड़ेगा। तो जो स्वर चल रहा है उस हाथ से भूमि को स्पर्श करके निकलो। घर से आप जब निकलें, अपने स्थान से निकलें, जो स्वर आपका चल रहा है उसी हाथ से भूमि को स्पर्श करें। आपका शत्रु कितना भी शक्तिशाली हो, विजय आप प्राप्त करेंगे ही करेंगे। एक और बहुत जो लोग समस्या पूछते हैं, पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका, जो लोग लिव इन रिलेशनशिप में भी साथ रह रहे हैं, उनकी क्या कुछ सहायता हो सकती है क्या स्वर विज्ञान के माध्यम से? तो उनके लिए भी एक टेक्निक बता देता हूँ। जो स्वर चल रहा है उसी साइड होकर अपना पक्ष रखें। अगर गुस्सा आ रहा है तो सामने से कठोर वचन सुनने को मिल रहे हों तो उसी साइड हो जाएं जो स्वर चल रहा है। सामने वाले का क्रोध शांत हो जाएगा तुरंत ही। अगर कोई बहुत ज़रूरी काम हो तो स्वर को उससे पहले ही ठीक कर लें और उसके बाद हाथ से स्वयं आशीर्वाद अर्थात अपने सिर पर हाथ फेर कर काम शुरू कर दें, उसी हाथ से जो स्वर आपका चल रहा है। और जब काम में सफलता प्राप्त हो तो उसी हाथ को अपने बाजू पर मारकर शाबाशी भी दें। और एक और बात भी है, जब आप भोजन करने लगें, कभी ऐसा लगता है खाने में आज तो स्वाद ही नहीं है, बिल्कुल भी, बिल्कुल बेस्वादा खाना है, तो उसके लिए भी एक तरीका बता देता हूँ। जिस भी स्वर को आप खुला पाएँ, पूरी शक्ति लगा के श्वास को अंदर भर लें रोक लें। नाक से नाक को दोनों उंगलियों से दबा लें, श्वास को भीतर रोक के रखें जब तक रोका जा सके, रोक के रखें उसको। जब घबराहट होने लगे तब श्वास को बाहर निकाल दें। अब दोबारा खाना खाएं, आप देख महसूस करेंगे खाने में स्वाद ही नहीं होगा, कोई स्वादहीन हो जाएगा खाना, तो आप उसको थोड़ा आसानी से खा सकेंगे। आशा करता हूँ यह सारे प्रयोग आपके लिए आपके जीवन में पॉजिटिव परिवर्तन लेकर आएंगे। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। धन्यवाद।